कुछ कोवानसी म मारी हैं जो आज कल हर तीसरे घर में ये बैमारी होती है कि ़ी जा कि कहीं जो है जैसे सेरों में है तो हर गर में ये बैमारी या पाई जाती है सर्वाइकल हो गया स्लिप डिस्क हो गया सुगर हो गया साइटिका हो गया गैस प्रावलम हो गया बीपी हो गया तो कुछ बहुत सारी ऐसी व्मारिया है जो कॉमन हो चुकी है कि हर आपको दूसरे तीसरे घर में बबाया जिसे जाना मिलेंगी जैसे कि थाइरड हो गे और यह वीडियो मेरा दोस्तों थाइरड की पर है दो स्थाइरड यह हूता है यह gotta अदित हार्मोन रिलत ग्रीर करता है कर से बलें होता और कि जकी घ्रा करने है किभार मारें तो जब और यही ग्लैंट जब इसको जादा छोड़ देता है इस हार्मोन को तो हइपर्थाईड की समस्यभ व्याप्र नहीं जेए हाईप्थायरेड में क्यों होता है आदमीं मोटा हो जाता है और हडियां कम्योर हो जाती है, बोडी में पेन जाया का सुरू हो जाता है, कई बार बीपी हाई रहता है, कई बार डाउन चला जाता है, या कई बार आदमी को गवराट मैसूस होती है बेजानी मैसूस होती है ये हाइपो थाइरेड के मुख्या मुख्या जो रिजन है वो बता रहा हूँ है दूसरे नमबर पर आता है दोस्तो हाइपो थाइरेड हाइपर्थाइड क्या होता है इसमें ब्यक्ति को बीकने सूती है हलका हलका भुखार भी रखता है आंखें बाहर को आ जाती है बजन कम होता जाता है यह कुछ लोगों में बजन कम नहीं होता है लेकिन जैसे हलका वुखार यांखे बाहर को आ जाती है इसको हाइपर्थायर होते है अब दोस्तों ये जो ऐलोपैथी के डॉक्टर है ये ऐलोपैथी के अंसार जो अंतैसरावी ग्रंथी हैं जैसे कोई भी ग्लेंट हार्मोन स्क्रीड करता है ऐलोपैथी की अंदर इसका को कोई इलाज नहीं होता है और जब से आपको विम्मारी हो जाती है तब तक आपको फिर जब तक आदमी जीवित है तब तक ये दवाई खानी पड़ती है और हमने ऐसा भी देखा है कि जैसे कोई पेशेंट जो है हाइपो थाइरेड की दवाई खा रहा है तो एलोपैथी से क्या होता है कि के वार रह थारेड में कर्न बेद हो जाता है या है एकर थारेड किसी को है तो वह थाइपो थाइरेड कणरव रहता ह Ini कि आधरैकार कुल मला करके आपको ईलोपैथी दोवाई जो है एलूपैथी डॉक्टर की हिसाब से खानी पड़ती है और जिसका बहुत सारा साइड एफेक्ट है हाइपर थाइरेड से दोस्तों लोगों को कैंसर भी होता है तो दोस्तों आप इसके इलाज के बारे में बताऊंगा तो आगे बढ़ने से पहले सभी माता भाई वहना से दीद हैं वो पत्ता गूभी का बिल्कुल इस्तेमाल ना करें यह ध्यान लखीगा और जो थाइरेड का लाज है दोस्तों हाइपर थाइरेड जोंको जल्दीद ही काता है हाइपो थाइरेड को तो टैम जादा लगता है अब बहुत सारे लोग जो हैं घ्रिलू नुस्कों क यह दो पर या जो असान चीजें हैं वो करना चाहते हैं और लोगतों मैंने अक्सर देखा है आजवेद के ग्रंथों में कि थाइरेड की कोई बिमारी का जीकर नहीं हुआ है कहीं भी उपराचीन ग्रंथे उसमें थाइरेड की कोई रोग नहीं बताया गया है ना ही उसका इसको गले की रोग के ही नाम से जाना गया है अब बहुत सारी ऐसे जगह हैं जैसे सहतूत का सिर्का हो गया धनिया हो गया यह दूसरी बहुत सारी ऐसे चीज़ हैं कि गले की रिए गले की रोगों के लिए यह अच्छी चीज़ है लेकिन धनिया के प्रयोग से भी बहुत सार इसे में आदमी जो सेक्सिल लाइफ है वो खत्म जाती है तो कहना का मतरफ है दोस्तों कि जो इसका प्रोपर लाज है आपके चाहे टोंसेलाइटिस हो चाहे थाइरड हो दोस्तो यह थाइरड की समस्य जो है वो जड़ से निकल जाती है ये मेरत जर्बा है, हाइपो थाइरेड में 3-4 मीने लगते हैं, अगर आदमी पेज रखे तो 3-4 मीने में ठीक हो जाता है और हाइपो थाइरेड को थोड़ा टाइम लग जाता है, यानि कि रोगी की उमर जो है, भोगी इसमें मैटर रखती है, रोग कितना पुराना है, ये भी चीज मैटर रखती है तो दोस्तों अब मैं इलाज के बारे में बताओंगा, नमबर वान दोस्तों इसमें क्या होता है, कि जो जंगलों में जंगली हरड होती है, हरड का पेड होता है, जैसे बहुत सारी आप नरसरी में जाएंगे, वो हाइब इलिटर जो है, वो हरड के पेड होते हैं, वो उसक इतना वो इफक्टिव नहीं पाई जाती जिस तरह से आजकर हाईब्रीड के अराज हैं फल फ्रूट हैं वो उसका साइड इफक्ट यह दो तो लेकिन जो अपने आप पर कुदरती तोर पर चीज उत्मन हुई है उसका जो इफक्ट हो बहुत जादा बता है और जो मौसम के अ गत्रूं के इसपाना है और कुञत्य उसको आपने की उसको सके हाई और को पर कम से कम एक चोटा-चमबच ऑे कि पानी में डाल करके आप एक गिलास पानी में डालीे उसको अचीतरा चाय को कि क्वाइल करते हैं जैतने देर चाइबोरी को आ पति को इसको बॉइल करें और उसको अच्छाने के उपरान जो इसके अंदर एक चămव जो अच्छे कॉनिक्ट्ट वाला शाहर होता है दोंद की और फिर की तरह सिफप्सिफ करके पी दूसरा जो इसका और एक और जो साथ में इलाज चलता है क्योंकि ये कि ऑटोमेन डिजीज है तो उस ऑटोमेन जो ऑटोमेनिटी को कैसे आप ठीक करेंगे वो सीधी चले तो उसके लिए दोस्तों जो गिलोए का एक प्योर घंस्वत्ता बनता है वो चलता है लेकिन दोस्तों ये आपको मार्केट में कहीं की नहीं मिलेगी ये आपके खुद ही त्यार करना होता है इसके प्रक्रिया तोड़ी टफ है लेकिन अगर आप इसको करते हैं दोस्तों तो निश्चे तोर पर आप थाइड में फाइडा होगा एक और चीज़ यहां पर लास्ट में कहूंगा कि कुछ लोग जो हैं दोस्तों कंचनार गूगल का अपना उसका प्रयोग करते हैं कचनार गूगल जो है दोस्तों वो सिर्फ गांठों में ज्यादा थक्तिव हैं और जो कचनार पेड़ की छाल है दोस्तों वो आरवेद के अनुसार सबसे ज्यादा जो एक्टिव है वो है मूँ के छालों के लिए अगर आपको मूँ मैं या जीव की कोई रोग है विसेशता जीव के रोगों के लिए कचनार के पेड़ की छाल जो है वो सरबोतम है इसके मुकावले में आपको छाले हैं जीव कोई भी रोग है तो कचनार का काड़ा जो है इसके पेड़ की छाल जो है सबसे सरबोतम है और गले के लिए दोस्तों ये जो मैंने बताया आपको हर्ड का और फिलोए का इसके बराबर दूसरी कोई आउस्दी नहीं है जो मेरा आज तक का तजर्बा है मेरी उमर 49 हो चुकी है मैं लगवग 20-25 सालों से इन चीदियों के उपर कार्या कर रहा हूँ तो दोस्तों कुछ ना कुछ तो तजर्बा ही होगा मुझे भी तो दोस्तों मेरा नाम बैदिया सोनी कुमार है मैं हिमाचल प्रदेश से हूँ हमिपूर रिष्टिक से मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें शेयर करें और चैनल को भ देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद समस्क्राइब